Hello and welcome to the studio members. दो स्टॉक को आज के दिन में ट्रेड किया था मदरसन सुमी के। देखिए ये एक रेंज थी, इसको हमने मॉर्निंग में अपने प्राइवेट ग्रुप में शेयर किया था और इसका व्यू हमने क्लियर कर दिया था कि आज के दिन हम सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग ही देखेंगे। दोनों ही रेंजेस के बीच में आज के दिन हमने इसको ट्रेड किया था मदरसन को, एंड मॉर्निंग से हम इसको ट्रैक कर रहे थे देखने के लिए। एंड जो हमारा दूसरा स्टॉक है जेएसडब्ल्यू स्टील, मदरसन से पहले हमने जेएसडब्ल्यू के अंदर एक बाइंग का व्यू बनाया था एंड बाइंग अपॉर्चुनिटी हम इसके अंदर फाइंड करते थे बिकॉज देखिए इसके अंदर एक volume का ब्रेकआउट हुआ था मॉर्निंग में एंड ये जो volume का ब्रेकआउट है प्रीवियस स्विंग की रेंज तक आया था, मतलब उस रेंज को टच होते यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए थे। प्राइस ने जैसे ही रेंज के ऊपर अपना ब्रेकआउट दिया, क्लोजिंग दी, हमने रीट्रेसमेंट पर इस जगह पर जाकर के अपने जितने भी टारगेट्स थे सारे के सारे बुक कर लिए थे। तो एक अच्छा ट्रेडिंग सेटअप जेएसडब्ल्यू के अंदर भी हमको मिला एंड मदरसन सुमी के अंदर भी मिला। सो, आज हम लोगों ने लगभग 25,000 का प्रॉफिट बुक किया एंड अभी charts को और भी अच्छी तरह से हम लोग एक्सप्लेन करेंगे एंड वन बाय वन इसको पढ़ने की कोशिश करेंगे। सो, चलते हैं सीधे अपने ट्रेड बुक पर एंड लॉगिन कर लेते हैं पहले अपने टर्मिनल पर। लॉगिन, ओके, प्री लॉगिन है। तो यहाँ से हम लोग सबसे पहले अपनी ऑर्डर बुक ओपन करते हैं एंड ओके, सो मदरसन सुमी में आप देख सकते हैं 5400 से ज़्यादा क्वांटिटीज हमने इसके अंदर अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट किया था सेलिंग का। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट। एंड जेएसडब्ल्यू की जेएसडब्ल्यू स्टील के अंदर हमारी 1430 क्वांटिटीज थी। 1430 क्वांटिटीज के साथ हमने आज का अपना जेएसडब्ल्यू का ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। पोजिशन बुक में चलेंगे एंड ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है अपने जेएसडब्ल्यू स्टील का, इसके अंदर 14,700 का प्रॉफिट था एंड मदरसन सुमी में 11,445 का। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट। तो ओवरऑल जो आज का प्रॉफिट हमको दिया है मार्केट ने छब्बीस हज़ार एक सौ चौहत्तर रुपये का राउंड फिगर का प्रॉफिट हमको आज के ट्रेडिंग सेशन के दौरान मिला। बहुत ही अच्छा ट्रेडिंग रेट हमारा ये था एंड काफ़ी समय के बाद हमने ट्वेंटी थाउजेंड प्लस का प्रॉफिट बुक किया। सो, और काफ़ी क्विक मूवमेंट पे हमने ट्वेंटी सिक्स के का प्रॉफिट बुक किया था। सो, अभी चलते हैं charts के ऊपर एंड वन बाय वन एक एक चीज़ समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लोग मदरसन सुमी के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं। ये जो स्विंग मॉर्निंग में ड्रॉ किया था मार्केट ने, एक्चुअली आप देखोगे तो मदरसन सुमी ने आज एक गैप अप किया था, निफ्टी ने भी एक्चुअली एक गैप अप किया था एंड आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट हमने अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर शेयर किया था और उसका व्यू भी आप लोगों के साथ हमने शेयर किया था कि हम सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर एक सेलिंग का व्यू ही लेकर के चलेंगे। एंड जैसे ही प्राइस ने हमारा लेवल ब्रेक किया था, आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट ओपन कर लेते हैं। ओके, देखिए ये कुछ रेंजेस थी, ये हमने ड्रॉ करके आप लोगों के साथ शेयर की थी एंड बोला था कि जैसे ही प्राइस हमारा इस रेंज को ब्रेक करेगा आप यहाँ से शॉर्ट कर देना। सो प्राइस ने जैसे ही इस लेवल के नीचे अपनी क्लोजिंग दी, प्राइस यहाँ से गिर गया। ये TELEGRAM CHANNEL है, आप यहाँ पर देख सकते हैं नौ बजकर पचास मिनट पर हमने अपना ये ट्रेड आईसीआईसीआई बैंक का लेवल ड्रॉ करके दिया था छः सौ पचास रुपये दस पैसे पर। एंड ये वॉइस मैसेज है,
आईसीआईसीआई बैंक का जो लेवल है इसको ड्रॉ कीजिए अपने चार्ट के ऊपर।
चलिए आप TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर आप पूरा मैसेज ही रीड कर सकते हैं <laughs> जो भी था फिलहाल। और या फिर कभी कभी हम यूट्यूब पर अपडेट नहीं कर पाते तो चैनल के माध्यम से आपको ज़रूर कर देते हैं। जैसे देखिए, जैसे हमने प्रॉफिट बुक किया था, यहाँ पर आप लोगों के साथ हमने स्क्रीनशॉट्स वगैरह सब कुछ शेयर कर दिए थे। सो आप TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अभी बढ़ते हैं अपने charts के ऊपर एंड उसके ऊपर डिस्कशन कंटिन्यू। जैसे कि हम लोग डिस्कशन कर रहे थे कि आईसीआईसीआई बैंक के अंदर भी एक गैप अप हुआ था और जिसका टारगेट हमने दिया था ये छः सौ चौहत्तर रुपये पचास पैसे पैंतालीस पैसे का कुछ टारगेट हमने लिख करके शेयर किया था। तो प्राइस ने एग्जैक्ट हमारा टारगेट हमको दिया, यानी कि गैप फिलिंग हुई। मदरसन सुमी के अंदर भी देखिए इतना बड़ा ये जो गैप था, प्राइस ने डाउन से लेकर के अप साइड तक का एक गैप अप ओपनिंग दी एंड इसी गैप को देखते हुए, सपोर्ट के देखते हुए हमने ये मार्किंग करके आपको शेयर की थी एंड जैसे ही प्राइस का लो ब्रेक करेगा इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग आ सकती है, ये हमने बोला था। सो प्राइस को हम भी ट्रैक कर रहे थे एंड इसके अंदर हमने अपनी एक झट से पोजीशन बनाई जैसे प्राइस डाउन साइड की तरफ देखिए, बिकॉज यहाँ पर जो वॉल्यूम्स थे काफ़ी हैवी वॉल्यूम्स के साथ प्राइस ने ब्रेकआउट किए थे। वॉल्यूम्स जब आती है किसी भी एक इंपॉर्टेंट रेंज पर या लेवल पर, बहुत हद तक ये कंफर्म होने की कोशिश मार्केट करती है कि प्राइस अब ये सस्टेन हो सकता है। ये नहीं है कि volume आ गई अब वहाँ पर नेकेड या फिर आंख बंद करके बाइंग या फिर सेलिंग कर दो, अपना ऑर्डर लगा दो। हमेशा एक confirmation का वेट तो हमेशा ही हमको रहेगा। प्राइस ने जैसे ही क्लोजिंग की, यहाँ पर देखिए प्राइस ने कंसोलिडेशन का एक फेज बनाया, एक प्राइस कंसोलिडेट हुआ इस रेंज पर एंड यहाँ पर हमें confirmation मिली थ्रू volume. वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए एंड प्राइस ने जैसे ही नीचे की दिशा में क्लोजिंग की, हमने स्विंग पर अपने स्टॉप लॉस रखे एंड यहाँ पर भी अपनी एंट्री ली। और एक दो तीन चार पाँच, जब प्राइस इस वाले लेवल पर यहाँ पर आकर के फिर से नीचे गिरने लग गया था, लगभग हम ये मान के चलते हैं कि वन आवर के अंदर अंदर हम लोग अपने 26,000 के प्रॉफिट तक पहुंच गए थे। तो बहुत ही फास्ट ट्रेड हमारा मदरसन सुमी। एंड अभी जो दूसरा स्टॉक है हमारा जेएसडब्ल्यू स्टील। जेएसडब्ल्यू स्टील काफी इंटरेस्टिंग है। जब आप यहाँ पर देखेंगे, ऐसा नहीं कि मदरसन सुमी को हमने सिर्फ लोअर टाइम फ्रेम पर ही देखा, आप हायर टाइम फ्रेम पर देखोगे तो देखिए प्राइस ने जो गैप अप ओपनिंग की आज, ये वाली कुछ मार्किंग आप देख रहे होगे। प्राइस ने क्या किया है, वॉल्यूम्स को जस्ट ऑन कर लो आप। यहाँ पर देखिए कि वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं मेरे, और इंक्रीजिंग वॉल्यूम्स के साथ में प्राइस ने अपना स्विंग ब्रेक किया था। ब्रेकआउट की जो कैंडल थी हमारी वो फोर्थ मार्च की कैंडल थी। अभी फोर्थ मार्च की कैंडल का लो जब आप मार्क करोगे तो देखिए ब्लू लाइन हमने प्लॉट कर दी है। अब जब आप लोअर टाइम फ्रेम पर जाओगे तो जितनी भी confirmation हैं हमको ये मदरसन के अंदर से हमको लेनी है इस रेंज से, ये एक लेवल हो गया। बट उसके नीचे जो स्विंग लगा, अब ऐसा नहीं है कि प्राइस जैसे इस रेंज के नीचे, बिकॉज रेंज तो इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर अगर प्राइस एक्टिविटी करेगा तो मूवमेंट की उम्मीद बनी रहती है कि मूवमेंट्स यहीं से शुरू हो जाएंगे आपके। बट इतना हम रिस्क नहीं ले सकते। हमने जस्ट क्या किया, हमने इस वजह से आपको स्विंग्स ड्रॉ करने के लिए कहे और खुद भी जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया था वो स्विंग्स के नीचे क्लोजिंग के बाद confirmations ले करके हमने यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। अब आती है बात अपने जेएसडब्ल्यू स्टील की। जेएसडब्ल्यू स्टील में भी जो हमारी इंपॉर्टेंट कैंडल थी वो थी नाइन्थ मार्च की कैंडल एंड ये वाला जो प्राइस अपना eighth of March, eighth of March के नीचे प्राइस हमारा नहीं निकला है।
उसके अंदर ही एक मदर कैंडल फॉर्म हुई और जैसे ही प्राइस ने अपना नाइन्थ ऑफ मार्च का हाई ब्रेक किया था, बिकॉज कल का जो हाई था ये मेरा स्विंग था, ये देखिए ये मेरा कल का हाई है। प्राइस ने क्या किया, अपनी इस रेंज के पास में एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया था एंड 9:15 पर यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए थे। वॉल्यूम्स का ऑन करो और देखो यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। अब अगर प्राइस को नीचे गिना, क्योंकि रिटेलर्स के पास में देखिए एक सबसे बड़ी पावर ये होती है उसका मनी मैनेजमेंट। आप खुद को रिटेल ट्रेडर या फिर कम क्वांटिटीज के साथ जैसे हम लोग ट्रेड करते हैं तो हमें कुछ अपने रूल्स लेकर के चलने होंगे, हमें अपना कुछ एक मेथड लेकर के चलना होगा। ऐसा ही तो नहीं है कि एक गैम्बलर की तरह आए, हमने देखा ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रही है कहीं पर भी, ये ऑप्शन फ्यूचर में लोग ज़्यादा करते हैं कि 2 3 4 लॉट मार दिए और दस बीस, दस बीस पॉइंट्स लेकर के निकल गए। पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन तो बड़ा प्रॉफिट होगा, लेकिन फिर मार्केट ऐसा लॉस देती है ना कि आप वो लॉस कवर नहीं कर पाते हो। इसीलिए हम बोल रहे हैं कि हमारे पास एक पावर होती है जिसका यूज़ हम सभी रिटेल ट्रेडर्स को करना चाहिए, वो होता है मनी मैनेजमेंट का, वो होता है अपने लेवल पर प्राइस के सस्टेन होने का, अपने लेवल पर कंफर्मेशंस लेने का। तो हमें ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि अगर जिस दिन हमने अपना मनी मैनेजमेंट खो दिया ना, आप मार्केट से आउट हो जाओगे बुरी तरह से और फिर वापस नहीं आ पाओगे कभी। मनी मैनेजमेंट को हमेशा याद रखिए, लोग इसको बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं। यहाँ पर देखिए एक स्विंग के पास में प्राइस ने सस्टेन होना शुरू कर दिया एंड स्विंग के पास में प्राइस के ब्रेकआउट अप साइड की तरफ हुए, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लग गए थे। ये देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज हुए, जैसे कि नौ बजकर पैंतीस मिनट की कैंडल पर volume इंक्रीज हुआ, नाइन फोर्टी फाइव पर volume इंक्रीज हुआ एंड अपने स्विंग को प्राइस ने ब्रेक करके अप साइड की तरफ सस्टेन होने लग गया था। एंड यहाँ पर जब प्राइस हमारा रिट्रेस होने के लिए आया, इस रिट्रेसमेंट पर हमने यहाँ पर अपनी एंट्री ली। टारगेट था, अप साइड में अपने टारगेट्स लगाए हैं। प्राइस में देखिए जब हमने टारगेट बुक किया उसके बाद में प्राइस और अप साइड की तरफ चला गया था, सस्टेन हुआ है काफ़ी, यहाँ से प्राइस अप गया, डाउन गया और फिर से ये अप साइड की तरफ चला गया। बट टारगेट्स एक्चुअल में हमने six forty four point double five पर अपने जितने भी टारगेट्स थे सारे के सारे बुक कर लिए एंड दोनों ही ट्रेड हमारे जे एस डब्ल्यू और मदरसन सूमी आज परफेक्ट कंडीशन में बहुत परफेक्टली रन किया कि जब हमने एंट्री ली है उसके बाद से प्राइस ज़्यादा माइनस में नहीं रहा। मदरसन में तो आज मज़ा ये आया कि प्राइस में देखिए 0.50% की मूव एक एक कैंडल में मिल रहे थे और जब ये प्राइस नीचे आया ना और बड़े बड़े प्रॉफिट हमको दिख रहे थे। मतलब यहाँ पर जब प्राइस हमारा नीचे आया तो करीब ये जो प्रॉफिट आप देख रहे हो ना ग्यारह हज़ार चवालीस का, ये करीब तेरह चौदह हज़ार रुपये प्लस चला गया था। प्रॉफिट बुक नहीं कर पाए बिकॉज हमें नहीं मालूम है कि प्राइस और भी नीचे चला जाएगा या ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पर एक सौ बत्तीस नब्बे दे करके, मौका दे करके हम यहाँ से बाहर निकल गए और प्राइस भी देखिए आसपास कहीं ना कहीं वहीं पर अपना क्लोज भी हो गया। आई होप कि वीडियो आपको समझ में आया होगा, उससे आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा। सो वीडियो अगर अच्छा लगा तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने कल के ट्रेडिंग सेशन में, कोई भी अच्छा सा स्टॉक मिलेगा तो उसको ज़रूर आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। आप TELEGRAM CHANNEL मेरा ज्वाइन कर सकते हैं and we will meet again.